लोड खुद मुझरी को जोता ही आंको क्या पता कुरता ही ने मैं आपको चित्रकरला के बारे में पता नें आहे लाग्वर्णो variety पथी पड़ड घ्थ सत्वेट वल्धी और करम चित्रकरला को देखेंगे छैसे कि पढ़ चित्रisineट दिम्जोर चित्र और मध्वणी चित्रा को आज हम लोग देखेंगे और मैं आपको ये उताया है जब मैं इन सारी चित्रकला के बारे को बता दूगी तो उसके बाल मैं आपको एक असाइम्मेंट होगी जो आपको करिये मुझे देना होगा है तो तीन चित्रकलाई मैंने आपको बताई थी उनकी विशेशनाय भी मैं मैं आपको बताई थी आज मैं तीन उसके बाल आपको का असाइль्मिंट होगी उसके बाल दो स्टार्ट करेंगे अपना असिस्मेंट 3 का peart जाना उखेंगे दीके वन हो गया अंबोर wok कलेह त्यार हो रहे है पिर अब स्टार्ट करेंगे यह आगे पढ़ पहते हैं, आज भूर किन चुत्र काळा के बारे इना जाए है? कई धे वित्ति छुत्र कला के बारे में, निए छचछद्र काळा जानेगे क्योंकि टॉपिक अधूरा रह गया था, आदा रह गया तो मैंने सुचा पहले से कभीग कर दूए है उसके बाद उन्हों आगे वड़ते हैं पर असिस्मेंट हार के फर्स चेटर दियो है ना यह एसे ही बाद में आद बीड़ते हैं की एक को बनाने के लिए किस किसज की दु抖 पड़ते हैं किसे बनाया जाता है इस्पें क्या दर्स दाया चांता है यह किस जगह की प्रश्ट है क्या विश에शन अगे इसब शीचे आगे आज तो चलिए एको देखे तो देखे पहले चालते हैं तंजोर चित्र कला होती है तो जो तंजोर चित्र कला है यह चित्र कला कहा की प्रसिद है तमिलाडू की प्रसिद है यानि कि यह चित्र कला तमिलाडू में प्रचल लेते हैं इसमें पौराणिक द्रिश्यों को दिखाया ज छEMAता है यानि जो तन्जोड चित्र कला है इसमें क्या किया जाता है पौराणिक द्रिश्यों को दिखाया जाता है इन चित्री का मूल फलक कतल की लकडी का बना होता है फिर चित्रों के निरमाण में वनस्फती रंगों के साथ 7 Jourda पत्रक माणिक हीरे और अन्य मूलिवान रत्मणियों का उपयोग किया जाता था यानि जो चित्रकला थी इसमें जो बनस्पति रंग थे यानि जो प्राकर्थिक रंग मैंने आपको बताते हैं कि सब्जी से बनाया जाते हैं पूलों से बनाया जाते हैं तो इस चित्रकला में इसके साथ स्वणबत्रक माणिक हीरे और दूसरे मूलिवान रत्मणियों का उपयोग भी किया जाता है लेकिन अब मोती और कांच का उपयोग भी किया जाता है यानि पहले जब इस चित्रकला को बनाया जाता था तो बराश किया जाता है यानि इस चित्र कला को जैसे लोग रंग भार के सजाते थे ना ऐसे ही रंग का तो प्रियोग करते हैं लेकिन इसमें अब मोती और काच का प्रियोग किया जाता है इनको सजाने के लिए उसमें क्या क्या लगा जाता है मोती और काच तो क्या है कहां की प्रशिद यह दिखाय जाता है पॉराणिक द्रिश्य और जो प्रयोग किया जाता है इसके बाद देखते हैं हम लोग यह चित्रकला फार्ड चित्र चित्रकला अब वार्ड चित्र कि प्रसित है तो यह जो चित्रकला यह राजतान की च्ट्रकला है कहां की है राजस्तान की कि आपने पढ़ा रहते हैं यह यह पुछ ऐसे चीज लो को पता होने चाहिए है सित्र कला के आंक की प्रशिलित राधस्थान की सिंडा की vist मतलश में की जाता है उसको लाल रंक पोशाग में दिखाया जाता तबatore का लाल रंक की दिखाया जाता है तौह जुक रहाएं उसकोौ लाल रंकी पोशाग में दिखाया पहले काले रंग से बनाई जाती है बाद में रंग भर दिये जाते हैं तो यह कौन सी हो गई यह चित्रकला हो गई पाड़ चित्रकला है तो इसकी विश्चता आपने जाने लिए किसमें क्या होता है कैसे किया जाता है और यह कहां की प्रसिद है सब चीश्च आपको पड़शिए इस से पहले भी आपने कुछ बेंटिंग्स के बारे में पढ़ा उसके बाद आपने पढ़ा अब पाड़ चित्रकला है अब इसके बाद हम लोग देखते हैं मदूबनी मदूबनी प्रसिद्ग क्या होती है कहां क यह देखिएए जो मदुबनी हैं चित्रकला वो बिहार की प्रसिद्द चित्रकला है made a कि काहाँ की बैंक प्रसिद्द है बिहार की इसमें पॉराडिक पात्लों के साथ साथ मनुशे पशुपक्षी पेर पौदे कच्छ одной सूरज आधी को भी चित्रत किया जाता यानि इनका भी चित्रत पेंटिंग में बनाया जाता है लेकें चित्र बनाने से पहले कागश पर सूती कपड़े से कोबर का घोल लगा कर सुखाते हैं यानि जिसको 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 बनाते हैं उसको क्या करते हैं कागज पर सूती कपड़े से कोबर का खूल लगा कर सुखाते हैं इसमें प्रियोग होने वाले रंगों को घर पर ही बनाया जाता है जैसे हल्दी से पीला रंग, चावल के चूंड से सफेद रंग, पलाश के फुलों से नारंगी रंग आदी यानि इसमें चुन रंगों का प्रियोग किया जाता है, वो सब घर पर ही बनाया जाते हैं, सारे प्राकर्तिक रंगोंते हैं रंगों की पकड़ बनाने के लिए इसमें बबूल के ब्रिक्षो का की गोन को मिलाया जाता है यानि जो ओ झुछ झिफ यहार है इसके लिए क्या किया जाता है जो बबूर का पेड़ होता है उसमें से जो गों निकलती है उसको इसमें मिलाया जाता है ताकि यह कलर इसमें चिफके रहें तो यह हो गई हमारी मदुवनी पेंटिंग तो आपने देखा ना आज की चित्रकला राजिस्तान की प्रशिद है इसमें क्या दिया जाता है इसमें यह जो पेंटी होती है वस्त पर बनाई जाती है पेंटी काली रख से बढ़ा जाता है फिर उसके बाले में ड्रंग भर दिया जाता है तो यह आपने किस चित्रकला के बारे में पढ़ी यह आपने पढ़ी पार चित्रकला के बारे में है ना फिर देखी चिंदोल तंजोर चित्रकला क्या तंजोर में क्या है था मैंने आपको मैंने बिताया है कि यह चित्वला कहां की प्रसिद्र है यह तमिलारू की प्रसिद्र है इसमें क्या किया जाता है पौराडी दृष्ष्यों को दिखाया जाता है और इसका जो मूल वाला कट्रहल की लगडी का बना होता है किसका बना होता है कट्रहल की लगडी का बना होता है और इसमें क्या होता है बरिस्पती रमों के साथ सुणपत्र, मनिक इन सब चीजहों का प्रे क loaf किया जाता है और मोझी और काश का प्रूट भी किया जाता है कौन से पेटिंग ले हैं तन्जोद पेटिंगे करहा है पहले किए मधुवश्यी कहा नहां कि प्रसित है बिहार की प्रसित है इसमें भी क्या होता है पौराणी पातों के साथ साथ मनुश्य पशुपक्षी पेर पौदे तोदे इस नम को चित्रक्या रहते हैं इसमें डीवी यह सब चीजे बनाई रहते हैं इसमें पौराणी दृष्षी तो बनाना जाता है उसके साथ साथ क्या बनाया होता है पेर पौदे तोदे पशुपक्षे इस अब तीजों को भी मनुद्वणी पी बनाया जाता है पार्चित्र कहां के बसीद है राइस्तान की तंजोद रहां के बसीद है तमिल्ला डूपी मनुद्वणी कहां के बसीद है येस तिखार की तो देखिए आज आपे इन तीजों को भी जान लिया तो देखिए मैंने आपको पुरा था कि लास्ट कोई का साथ में डूपी रहां तान जोड चित्र और मदुर इन छे में इसे कोई भी एट पेंटिंग आपको बनानी है है ये उसको आप मुझे सैज करेंगे मुझे दिखाए निए यह आपका असाइमिंट और उसके बारे में लिखेंगे भी जैसे दोड़ी चीजे मैंने आपको नहीं लिखेंगे यह किस पर बनाई जाती है, इसको कैसे बनाया जाता है, इसको कौन से रंग का प्योग किया जाता है, इसको कैसे रखा जाता है, जैसे मैंने आपको एक इक प्रिंटिंग के बारे में बताया है, ऐसे ही छे मैंने बताया है, छे में से कोई भी एक आपको बनानी है, और उसके वारे में थोड़ा सा लेखना है लेगे किस से किस पे स्क्रैम बुक पे चीक है उसके बाद वाम मुझे सेंट करके रिखाईएगा कि आपने क्या बनाया कितना सीखा कितना किया तो यही होगा आपका असे तो आज तो हम लोगों ने जेते कला वारा टॉपिक जो की पहले दू हम सुमार एक उपोवन के हैं हंदी लिट्रेश्चर का पाट है इसको एक बार आप अपने आप से पढ़ का देखिए उसके बाद जब आप पहले से पढ़े रहेंगे ना मैं आपको बताऊंगी तो वह चीजे ज्यादा अच्छे से समझ बहेंगे तो उस पोयम को आप पहल अपने डान हुझाता चांए जो पहले मैं श्युक्त और बिश्च दयांगी जब आप शब्द बार शबन देखिए लिए पहले से आपध के आप पार का अउंच को श्योंग कि आपको आपको मैं देख्वार आता हां बहुत अच्छन देख याता ही निगी तो युद्यकत बहुत ही एजी बहुत ही आराम से यार हो जाएगा लेकिन उसके लिए आपको क्या करता है तो मैं मैं जो हो रहे हैं तो यार करता हुआ हुआ है